उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा टाटा आईपीएल 2022 का दूसरा match Delhi Capitals versus Mumbai Indians का, जो कि छः टीम ग्रैंड लीग में कैसे बनाए और छः टीम बेहतरीन कैसे बनाए कि इसमें से एक नंबर रैंक वन या फिर रैंक दस के अंदर रहे। और ये बहुत ही बेहतरीन टीम आपको बताने वाला हूँ कि ये छः टीम हम लोग कैसे बना सकते हैं और पूरा कॉम्बिनेशन और अच्छे तरीके से मैं बताऊँगा और एक एक प्लेयर का बताऊँगा कि एक कौन सा प्लेयर कैप्टन बनने वाला है, कौन सा प्लेयर किस जगह पे वाइस कैप्टन बनने वाला है। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक बस देखिएगा और फाइनल फाइनल टीम के लिए, फाइनल अपडेट के लिए, फाइनल प्लेइंग इलेवन के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको वहाँ पे फाइनल टीम, फाइनल अपडेट वहाँ पे आपको मिलेंगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप सबको पहले बताते हैं। जैसे मैं बता दूँ तो यहाँ पे आपको मैं बता दूँ, ये इसलिए ये फर्स्ट टीम मैंने बनाया है कि देखिए यहाँ पे मैंने फर्स्ट टीम मतलब दोनों तरफ से इक्वल ही बनाया है और यहाँ से बैटिंग पे मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पिक किया है। और फिर सेकंड टीम में मैंने क्या किया है कि फिर भी जो हेड बैट हेड बैट्समैन है उन पे मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पिक किया है। और यहाँ पे थर्ड टीम में देखेंगे कि मैंने ऑलराउंडर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन पिक किया है और दो तीन दो टीमों में ऐसे किया है कि एक में मान लीजिए कि Chennai super king sorry guys Delhi capital पहले बैटिंग करती है तो पहले बैटिंग करती है तो पहले जो बैटिंग करेगी, जो भी जो पहला मैचेस देखे हैं आप वैसे ही इसमें कंडीशन होने वाली है। तो जो जो पहले बैटिंग करेगी उसका भी कंडीशन जैसे चेन्नई का हुआ है वैसे ही होने वाला है। तो इस पिच पे 170 जो बना देगा वो अच्छा स्कोर है। तो इस पिच पे ये होगा कि अगर मान लीजिए पहले बैटिंग करती है, अगर वो बैटिंग करेगी और अच्छा नहीं कर पाएगी तो चेज करने में आसानी होगी। तो इसलिए एक तरफा टीम दो बनाया बनाना है कि एक मतलब कि मान लीजिए कि पहले मान लीजिए सी एस के इस दिल्ली कैपिटल्स बैटिंग करेगी तो उसके तरफ से ही आपको टीम्स क्रिएट कर देना है। मतलब कि सात बाई चार का रेशियो के यहाँ पे छः बाई चार है ना, वहाँ पे सात बाई चार के रेशियो से कर देना है। अगर दिल्ली की बैटिंग करती है तो दिल्ली का साथ रख देना है, अगर यहाँ से मुंबई बैटिंग करती है तो मुंबई का साथ रख देना है। दो ऐसे क्रिएट करना है। चलिए अब हम आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देते हैं, डिटेल और डीपली इन्फॉर्मेशन देंगे। बस इस वीडियो को छोड़ कर जाना ही मत, एक भी सेकेंड आप स्किप मत करना। मेरे को लाइक सब्सक्राइब से मतलब नहीं है, मैं बार बार बोलता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हैं कि दिल्ली कैपिटल वर्सेस मुंबई इंडियंस का मैच नंबर टू है। वेन्यू रहने वाला है ब्राबोर्न स्टेडियम मुंबई, जो कि आपको पता है कि कितना मतलब ये मस्त मतलब वेन्यू है। इस पिच पे बहुत ही अच्छे तरीके से रन स्कोर होते हैं। डेट और टाइम की मैं बात करूँ जो कि 27 मार्च तीन बज के तीस मिनट पे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से और लोकल टाइम से यहाँ पे खेला जाएगा। आप इसे लाइव स्ट्रीमिंग देख सकते हैं स्टार स्पोर्ट नेटवर्क और डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे। जैसे आप देख सकते हैं दिल्ली वर्सेस मुंबई इंडियंस का पिच रिपोर्ट सेकेंड मैच की मैं बात करूँ तो जनरली द विकेट्स विल, यहाँ पे ये पिच रिपोर्ट की मैं बात करूँ जो कि इस पिच पे पहले वाले मैच में ये हुआ था कि वो फास्टर्स को सपोर्ट कर रहा था और ये पिच स्पिनर्स को सपोर्ट करेगा। आप लोग ये ध्यान रखना, जो कि स्पिन मिडिल ओवर में, मिडिल ओवर में यहाँ तो ज़्यादातर तो मिडिल ओवर में ही स्पिनर को विकेट मिलते, मतलब बॉलिंग मिलती है, तो मिडिल ओवर में ये सपोर्ट करेगा स्पिनर्स को। और इस पिच पे एक मतलब कि कुछ भी ना जाए, 170 अगर चल जाए तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। और इस पिच पे पहले बॉलिंग लेना, अगर कोई भी कैप्टन अगर टॉस जीतेगा तो सबसे पहले बॉलिंग लेने की कोशिश करेगा। इस इस पिच पे जो भी चेज किया है उसका अच्छा मतलब कि रिकॉर्ड है, चेज किया है उसका। इंजरी और न्यूज़ की मैं बात करूँ जो कि सूर्य कुमार यादव इज रिकवर, मतलब कि वो इंजरी से निकल रहे हैं, वो फर्स्ट गेम मिस कर सकते हैं मुंबई के लिए। और नॉर्किया जो कि फिट नहीं है और वो दिल्ली के लिए कुछ मैचेज नहीं खेल सकते हैं। आप लोग ये इंजरी न्यूज़ याद रखना। चलिए यहाँ से दिल्ली वर्सेस मुंबई इंडियंस का जो मैच टू का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन है, दिल्ली कैपिटल की तरफ से कौन कौन से खेल सकते हैं। जैसे मैं बात करूँ तो Prithvi Shaw, time Tim Seifert, Rishabh Pant captain भी है, विकेट कीपर भी है, मनदीप सिंह, रोवमैन पॉवेल, सरफराज खान और ललित यादव की जगह पे कोई एक खेल सकता है, लेकिन ज़्यादा चांसेस है कि सरफराज खान खेलेंगे। अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, कुलदीप यादव, चेतन साकरिया, खलील अहमद। चलिए अब मुंबई इंडियंस की तरफ से हम बात करें तो मुंबई इंडियंस की तरफ से कौन कौन से खेल सकते हैं। रोहित शर्मा कैप्टन है जो कि ईशान किशन, ईशान किशन पे सबसे ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया है और सबसे महंगे बिके हैं Ishan Kishan. Tilak Varma, Anmolpreet Singh, Tim David, Kieron Pollard, Fabian Allen, Jaydev Unadkat, Mayank Markande, Tymal Mills, Jasprit Bumrah. ऐसे चलिए अब हम बात करते हैं टॉप पिक्स दिल्ली और मुंबई के मैचेस के टॉप पिक्स के बारे में। तो टॉप पिक्स बैटर्स में होने वाले हैं रोवमैन पॉवेल, जो कि रोवमैन पॉवेल आपको पता ही है कि कितना इंप्रेसिव उन्होंने सेशन प्रैक्टिस सेशन में किया और उसके साथ साथ इन्होंने इनका जो आप अगर टी टेन देखेंगे, टी टेन मैचेज या फिर वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ और इंडिया के खिलाफ जो मैचेस था उसमें इनका परफॉर्मेंस देखे थे बहुत ही बढ़िया था। और इन जो मतलब कि ये बहुत ही गोली के रफ्तार से बैट बैट से हिट करते हैं बॉल को, तो आप लोग इसको बहुत ही अच्छे तरीके से रोवमैन पॉवेल के ध्यान से रख लें। Will he meet the expectation in this IPL, और इनसे बहुत ही ज़्यादा उम्मीद लगा के रखे हैं सब लोग। तो टिम डेविड की मैं बात करूँ जो कि आईपीएल में पिछला इस बार डेब्यू कर रहे हैं, लास्ट ईयर डेब्यू किया था आरसीबी की तरफ से और ये बहुत ही अच्छे मतलब कि चमके नहीं थे। और इस बार आई बीबीएल में आपको पता है कि बीबीएल में इन्होंने इतना घातक परफॉर्मेंस दिया है कि मतलब कि आईपीएल में इतना महंगे बिके हैं और ये बहुत ही अच्छे तरीके से अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। इनका जो 1965 रन अभी तक, आप लोग टिम डेविड को लेना ना बोलो, बहुत ही बड़े हीटर हैं। उन्नीस सौ पैंसठ रन उनासी टी ट्वेंटी में, नवासी टी ट्वेंटी में इन्होंने बनाया है, एवरेज थर्टी थर्टी थ्री का है। टॉप पिक्स ऑलराउंडर्स में बात करूँ तो टॉप पिक्स ऑलराउंडर्स में यहाँ से अक्षर पटेल, जो कि आपको पता है कि चार मतलब कि चार प्लेयर्स जो कि दिल्ली रिटेन किया था, उसमें अक्षर पटेल के पटेल को भी रिटेन किया था, जो कि इन पे भरोसा किया था कि हाँ अक्षर पटेल अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और ये इकोनॉमिकल बॉलर है, इनका इकोनॉमी हमेशा छः के नीचे ही रहता है। अगर ये बॉलिंग करेंगे तो ज़्यादा मतलब कि चौके छक्के नहीं खाते हैं। और यहाँ से मैं बात करूँ he can score valuable runs, मतलब कि नीचे नीचे बैटिंग करने आके ये अच्छा रन्स भी स्कोर कर सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं किरण पोलार्ड, जो कि मतलब कि रेगुलर मेंबर हैं मुंबई इंडियंस टीम के लिए और इनको मतलब कि शायद से रिटर्न भी किया था मुंबई इंडियंस ने और 2010 से मुंबई इंडियंस के साथ में जुड़े हैं। और इनका मैं बात करूँ आईपीएल कैरियर की तो तीन सौ तीन हज़ार दो सौ अड़सठ रन इन्होंने टोटल स्कोर किए हैं, उनतीस का लगभग तीस का एवरेज है। चलिए अब हम बात करते हैं टॉप पिक्स बॉलर्स के बॉलर्स के बारे में। तो बॉलर्स में कौन कौन से टॉप टॉप पिक्स होने वाले हैं, जैसे लॉर्ड शार्दुल ठाकुर, जो कि लॉर्ड शार्दुल ठाकुर जो कि मतलब कि आपको पता ही है कि कितना अच्छा टेस्ट में बल्लेबाजी और बॉलिंग इन्होंने किया है। इनसे उम्मीद आप लोग हमेशा रखिएगा कि ये बहुत ही अच्छे बॉलर है और ये नकल नकल बॉल ज़्यादा डालते हैं, तो ये विकेट लेने में बहुत ही आगे आएंगे और ये अच्छे तरीके से बॉलिंग करते हैं। तो यहाँ से आप लोग ध्यान ध्यान रखें कि आपको इनके साथ जाना पड़ेगा, मतलब कि ये किसी भी टीम के साथ खेले, किस, किसी भी टीम के सामने खेले और किसी भी टीम के साथ खेले, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। पिछले बार 16 मैचेज में 21 विकेट्स लिया था। पिछले बार जो कि पिछला सीजन में 2021 के आईपीएल सीजन में इन्होंने 16 मैचेज में 21 विकेट लिया था। थोड़ा सा इकोनॉमिकल नहीं रहे थे, थोड़ा ज़्यादा इनके पड़ गई थी। और सेकंड जसप्रीत बुमराह, जो कि आपको पता है कि ये डेडली वेपन है मुंबई इंडियंस का, जो कि सबसे बड़ा हथियार और सबसे मुंबई इंडियंस इसके चलते कमज़ोर भी हो सकती है और मजबूत भी है, तो इन्हीं के चलते हैं। बॉलिंग सेक्शन की मैं बात करूँ और यहाँ से मुंबई के लिए लीडिंग विकेट टेकर और सबसे ज़्यादा विकेट्स इन्होंने लिया है चौदह मैचेज में इक्कीस wicket. Top picks wicket keeper में बात करूँ तो ईशान किशन, जो कि फर्स्ट एंड लास्ट चॉइस यहाँ से होने वाले हैं, और ऋषभ पंत भी है। लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा कि अगर लाइनअप में अगर अगर लाइनअप में ऋषभ पंत को ऊपर भेजा जाता है टॉप फाइव में बल्लेबाजी के, मतलब कि लाइनअप में टॉप फाइव में ऐसे ऐसे जगह दिया जाता है, तो आप लोग ऋषभ पंत को जरूर चुनिएगा। यहाँ से ईशान किशन की मैं बात करूँ तो यहाँ से ईशान किशन जो कि मुंबई इंडियंस ने इनके सवा साढ़े सवा पंद्रह करोड़ में इन्होंने इस बार लिया है 2022 के ऑक्शन में, और इनके जो है पॉकेट साइज डायनामो इनका नाम है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से आपको रन स्कोर करके दिलवा सकते हैं। चलिए अब हम प्लेयर की जो परफॉर्मेंस है उसकी मैं बात करता हूँ, मतलब कि लास्ट सीजन की। तो यहाँ से लास्ट एडिशन के पृथ्वी शॉ जो कि चार सौ उनासी रन बनाए थे पिछले पिछले मैच में, ऋषभ पिछले मैच नहीं पिछले 2021 के सीजन में। यहाँ से ऋषभ पंत चार सौ उन्नीस रन, ईशान किशन दो सौ इकतालीस रन, जसप्रीत बुमराह इक्कीस विकेट और शार्दुल ठाकुर इक्कीस विकेट। मतलब कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे सब चीज़ शो हो रहा होगा। दिल्ली वर्सेज मुंबई के रिस्की कैप्टनसी चॉइसेस की मैं बात करूँ तो दिल्ली वर्सेज मुंबई में रिस्की कैप्टनसी चॉइसेस में तिलक वर्मा, जो कि आपको पता होगा कि एक जाइट मतलब कि ये बहुत ही इनके पास बहुत ही ज़्यादा टैलेंट है और ये मतलब first class T twenty career में इनका स्कोर, इनका मतलब कि तीन सौ इक्यासी रन पंद्रह मैचेज में इन्होंने स्कोर किया। पंद्रह मैचेज में तीन सौ इक्यासी रन जो कि मिला जुला के बहुत ही बढ़िया है। इनके एवरेज की मैं बात करूँ जो कि अबाउट थर्टी का एवरेज है और बेस्ट स्कोर इनका टी ट्वेंटी में सेवेंटी फाइव है। तो आप लोग इस पर रिस्क ले सकते हैं, मतलब कि एक दो टीम, एक दो टीम में ज़रूर इनको ले, मतलब कि ले, एक में ले और एक में रिस्क ज़रूर ले। और यहाँ से मैं आपको रिस्की कैप्टनसी चॉइसेस की मैं बात करूँ तो आपको यहाँ से रॉबमन पॉवेल भी हो सकते हैं। और यहाँ से आपको एक, एक और रिस्की कैप्टनसी चॉइसेस मैं बता दूँ तो रिस्की कैप्टनसी में आपको टिम डेविड पे आप रिस्क ले सकते हैं अगर उनका लाइनअप में सबसे ऊपर उतरना हुआ तो, क्योंकि आप लोगों को पता है कि टिम डेविड कितना ही बढ़िया खेलते हैं। तो गाइस यहाँ से आपको दिखाई दे रहा होगा कि आपको अब किससे बच के चलना है। अब इसकी मैं बात करूँ तो आपको टीम साइफर्ट से बच कर चलना है। अगर ईशान किशन और ऋषभ पंत दोनों आपके पास ऑप्शन है विकेट कीपर में तो आप टीम साइफर्ट से बच कर चाहे चले, क्योंकि आपको टीम साइफर्ट उतना अच्छा परफॉर्मेंस करके नहीं देंगे और उनका डाउन द ऑर्डर आना बहुत ही बुरा लगेगा आपको, जो बहुत ही नीचे बैटिंग करने आते हैं। तो गाइस चलिए अब हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे चलते हैं और आपको हम टीम्स जो कि डेमो टीम्स मैंने क्रिएट किया है वो आपको मैं दिखा दूँ कि कैसे डेमो टीम्स मैंने क्रिएट किया। और एक मैं टीम आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ जो कि एक तरफा होगा, जो कि ये दिल्ली की तरफ ही जाएगा। जो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हो गया, दिल्ली की तरफ ही ये जाएगा और फिर उसके बाद मुंबई की तरफ जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं गाइस, देखिए मैंने, मैंने यहाँ से सबको पिक किया है, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। देखिए गाइस दिल्ली के, दिल्ली के तरफ ही ये टीम्स जाएंगे। आपको पता है कि ऑनरेक नॉर्थ क्या नहीं खेल रहे हैं, तो आपको ध्यान रहे कि आप उनसे बचकर ही, मतलब कि उनको पिक नहीं करें तो सही है। यहाँ से देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा क्रेडिट प्रॉब्लम है, आप हो सके तो इसमें कम, कम इन्वेस्टमेंट करें तो आपके लिए अच्छा होगा। तो आप लोग ध्यान रखें कि इसमें कम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि इस मैच में बहुत ज़्यादा क्रेडिट प्रॉब्लम है। तो बहुत ही बहुत बहुत ज़्यादा क्रेडिट प्रॉब्लम है। आपको पता होगा कि इस मैच में बहुत ज़्यादा क्रेडिट प्रॉब्लम है, इसके साथ में हम लोगों को टीम क्रिएट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, तो आप लोगों को तो होंगे ही, वो तो डेफिनेटली है ही। देखिए गाइज यहाँ से मैंने पिक कर लिया है और चल देखिए ये मतलब कि मैंने पिक किया जो कि मतलब कि पूरा एकदम मैंने दिल्ली की तरफ ही टीम बनाया है। ऐसे एक टीम बनाया है और एक, एक टीम पूरा मुंबई की तरफ बनाया। तो कैसे लगा मैं वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैंने आपको ऊपर टीम्स भी बनाए और आपको फ्री जीएल प्राइम टीम चाहिए, फ्री प्राइम टीम फ्री, तो आप टेलीग्राम चैनल में ज़रूर जुड़े, वहाँ पे आपको फुल मतलब जीएल टीम वहाँ पे मिल जाएंगी। अगर आप इसे ही देखना चाहते हैं तो इसे मैं ओपन कर देता हूँ।
यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्री मतलब डेमो टीम है, ये ओरिजिनल नहीं है। तो आप लोग ध्यान रखें कि ये ओरिजिनल नहीं है। और यहाँ तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, love you, tata, bye bye, see you soon.